नमस्कार किसान भाइयों, आज हम पटियाला के एरिया डेराबसी में आए हुए हैं। तो आज बहुत ही शुभ मौका मिला है कि हमें डॉक्टर दिलीप गोसाई जी को मिलने का मौका मिला है आज। नमस्कार डॉक्टर साहब। तो जैसा कि आप सब किसान भाइयों को पता है कि गेहूं का सीज़न चल रहा है, तो आज डॉक्टर साहब से पूछेंगे कि गेहूं के सीज़न के चलते हुए क्या किसान कुछ भाई कुछ करें और क्या चीज़ों को अवॉइड करें आज की डेट में। तो आइए बात करते हैं डॉक्टर साहब से। डॉक्टर साहब नमस्कार।
नमस्कार। अ, सभी किसान भाइयों को नमस्कार। साथियों, मैं बहुत खुश हूँ कि हमें रंजीत बावा जी मिले हैं और बाबा जी कपूरथला जिला से हैं और हमारे को बहुत अच्छे से जानते हैं ये। और उन्होंने आग्रह किया कि डॉक्टर साहब आज आप अचानक पंजाब में आए हैं, डेरा बस्सी में, पटियाला हल्का में, पटियाला डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, तो गेहूं पे हम बात कर लेते हैं। वैसे तो किसानों ने सबने गेहूं लगा ली है पंजाब में और विशेष रूप से पचास दिन के आसपास, सत्तर दिन की भी होगी है कईयों की। तो बाबा जी हम ये संदेश देना चाहेंगे कि अगर आप किसान से बात करें तो कुछ कुछ जगह पे आप देखेंगे ये गेहूं जो है ना, ये बहुत छोटी भी है अभी।
जी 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 जी
ये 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 पिछेती गेहूं मैं इसको कहूँगा, ये बहुत अगेती नहीं है।
जी जी।
तो किसानों से हमारी सलाह थी कि वो अक्टूबर के आखिरले हफ्ते में या नवंबर के पहले दूसरे हफ्ते में लगा लें। तो मुख्यतः किसानों ने वो लगा ली है। और किसमें उन्होंने लगाई है पंजाब में विशेष रूप से dbw एक सौ सतासी, dbw दो सौ बाईस, dbw 303, कुछ कम मात्रा में बीज उनको मिल गया था इस साल भारतीय गेहूं एवं जौ अनुसंधान संस्थान से। और कुछ किसान भाइयों ने लगाई है एच डी तीस छियासी। बाबा जी ये किस्में आपको भी पता है कपूरथला एरिया में भी बहुत लगती हैं और किसान भाई बहुत चाहत से इनको लगाते हैं। तो मैं ये किसान भाइयों को कहना चाहूँगा कि मौसम बड़ा अनुकूल चल रहा है, हालांकि एक दो बारिश वांछित थी, हम चाह रहे थे कि ये बारिशें ज़रूर होती। और हरियाणा, पंजाब, पश्चिमी उत्तर प्रदेश को मैं इस समय संदेश ये देना चाहूँगा कि जहाँ जहाँ पर पहला पानी किसानों ने दे दिया है वो खाद ज़रूर दे दें, यूरिया की प्रचुर मात्रा। और उसके बाद वो अगर कोई नदीन नाशक वीडीसाइड छिड़कना चाहते हैं वीड्स के ऊपर, खरपतवार के ऊपर, तो वो खरपतवार नाशी भी स्प्रे जल्द से जल्द करें। विशेष रूप से गुल्ली डंडा हम कहते हैं, वो प्रोडक्शन को काफ़ी लो कर देता है, तो उसको भी वो हटाएंगे। और पानी जो है अभी दूसरा देंगे वो, तो दूसरे पानी के बाद हम सिफारिश करेंगे कि जब सत्तर दिन की हो जाएगी तो आई I W B R भारतीय गेहूं एवं जौ अनुसंधान संस्थान के निदेशक महोदय ने कहा है कि जहां पर dbw एक सौ सतासी लगी है वहां पर किसान भाई जो है बढ़वार को रोकने के लिए कुछ स्प्रे करें, उसका आप पिछले वीडियो में देख सकते हैं, ताकि वो गिरे नहीं। इस प्रकार दो सौ बाईस में भी उन्होंने खास सिफारिश की नहीं, अन्य किस्मों में एच डी तीस छियासी में तो हम करते ही नहीं, उसका कद छोटा है। एच डी बत्तीस छब्बीस लगाइए तो उसमें भी हमारी कोई खास सिफारिश नहीं, हालांकि लंबी है वो कुछ कद में। तो बाबा जी हम ये कहेंगे कि मौसम बड़ा अनुकूल है और लगभग टिलरिंग हो गई है, कहीं कहीं टिलरिंग चल रही है। आप देख सकते हैं खेत कितना अच्छा है, डेराबस्सी के किसी खेत में हम खड़े हैं। तो हम किसानों से आग्रह करेंगे कि किसान भाई समय रहते ये देखें कि वो जो नदीन नाशक या वीडीसाइड या खरपतवार की दवाई देंगे वो इस प्रकार की हो कि उससे कनक झटका नहीं ले, उससे पीलापन नहीं आए, क्योंकि वो आ जाने पे वो किसी भी हालत में सुधरता नहीं है। हमको काफ़ी टेलीफोन आजकल आ रहे हैं कि डॉक्टर साहब कनक पीली पड़ गई है तो उसमें क्या सुझाव होना चाहिए। तो हम किसानों से यही कहेंगे कि किसान भाई वैज्ञानिक विधि से खेती करें और कोई भी प्रश्न हो तो निसंकोच डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा जो एड्रेस है और जो हमारा फ़ोन नंबर है वो दिया गया है, तो हम उस पर उनको ज़रूर सलाह देंगे। आपने हमें यहाँ याद किया, आपका धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, आपने हमें शुभ मौका दिया आपसे मिलने का और बहुत अच्छा लगा आपसे मिलने का।
जी जी जी, सभी किसानों को ढेर सारी शुभ।